अब आपकी राजनीतिक लड़ाई भी तो एक सैनिक से ही है, कर्नल कोठियाल। आपको लगता है इस फैसले का फायदा मिलेगा आपको, जो फैसला कृषि कानूनों को लेकर प्रधानमंत्री?
निश्चित ही मिलेगा।
देर कर दी हुजूर आते आते।
मामला केंद्र का है और प्रधानमंत्री जी अपने उद्बोधन ने कहा कि हम उनको समझा नहीं पाए।
कांग्रेस के नेता कह रहे हैं कि एक और मधु कोड़ा कांड होने वाला है, 600 करोड़ रुपए का खनन घोटाला हुआ।
कोई ऐसा नेता नहीं है कि जिस प्रकार के काम करे।
2012 का वो दौर, आपने ईमानदारी का जिक्र किया, लोकायुक्त कहाँ है?
अगर आवश्यकता होगी तो लागत पे ले आएंगे।
जीरो टॉलरेंस की बात करें, लोकायुक्त की जरूरत नहीं आपको। आम आदमी पार्टी किसकी बी टीम है, आपकी या फिर कांग्रेस की? हरक सिंह रावत का एक बयान आया हाल ही में, उन्होंने कहा कि अगर मैं बीजेपी का रणनीतिकार होता तो मैं कभी भी हरीश रावत का नाम नहीं लेता, इससे कांग्रेस को फायदा होगा। आपको लगता है?
देखिए, मैं तो हरीश रावत जी का नाम लेना उचित नहीं समझता।
कांग्रेस के नेता कह रहे हैं कि एक और मधु कोड़ा कांड होने वाला है, 600 करोड़ रुपए का खनन घोटाला हुआ। अच्छा, धामी या फिर खंडूरी जी, कौन सबसे बेहतर मुख्यमंत्री है? इस बार धामी ही चेहरा होंगे।
बिल्कुल होंगे।
पहले खंडूरी है जरूरी, अब धामी है जरूरी।
Uttarakhand ने भर दी हामी, पुष्कर धामी, पुष्कर धामी।
पहाड़ों की रानी मसूरी कौन नहीं जानता, लेकिन पहाड़ों की रानी मसूरी के राजा से आज आपको मिलाएंगे। ये राजनीतिक राजा है और ऐसी शख्सियत वैसे तो किसी परिचय की मोहताज नहीं, कैबिनेट मंत्री भी हैं, अपनी बेबाक राय के लिए जाने जाते हैं, ऊर्जावान भी हैं, जीत की हैट्रिक भी लगा चुके हैं। जी, हम बात कर रहे हैं गणेश जोशी की। गणेश जोशी जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका News World India में।
नमस्कार।
आपने नारा दिया अब की बार 60 पार। 60 पार कुछ ज्यादा नहीं हो गया?
देखिए, अगर इच्छा शक्ति हो और जनता पे अगर विश्वास है पैदा कर लें तो साठ पार भी कोई ज़्यादा नहीं है।
60 पार कैसे? कोई आधार तो होगा आपके पास, किस आधार पर आप कह रहे हैं कि हम अब की बार 60 पार करके दिखाएंगे?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने जनता से जो वायदे किए थे, आज उन वायदों को हमने पूरा किया है। मैं कह सकता हूँ।
ठीक, एक जिम्मेदारी आपके पास और भी है कि सैनिकों के वोट आप लेकर आए, और माना जाता है कि बीजेपी के साथ रहा है सैनिक वोटर, पूर्व सैनिक वोटर, और इस बार एक जिम्मेदारी आपके ऊपर भी है कि आप उन सैनिकों वोट को साथ में लेकर आए। आपने कोई खास रणनीति बनाई है और क्यों वोट देगा आपको पूर्व सैनिक और सैनिक?
हमें सैनिकों के लिए रणनीति बनाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि सैनिक जानता है कि सैनिक के सम्मान की अगर चिंता कोई करती है तो भारतीय जनता पार्टी करती है।
आपने क्या किया?
मैं उदाहरण दे रहा हूं आपको, मैं थोड़ा पीछे ले जाऊंगा।
मैं भी सेना में रहा हूँ छिहत्तर से लेकर तिरासी तक, और कारगिल से पहले जितने भी युद्ध हुए, देश की सीमा पर अगर कोई जवान शहीद होता था तो उसकी रिक्स आइडेंटिटी बेल्ट और राख उसके घर में भेज दी जाती थी और कह दिया जाता था कि आपका बेटा देश की सीमा पर शहीद हुआ है। लेकिन पहली बार जब वाजपेयी जी देश के स्वर्गीय वाजपेयी जी देश के प्रधानमंत्री थे, कारगिल का युद्ध हुआ, जो हमारे वीर सैनिक देश की सीमा पर शहीद हुए, तिरंगे झंडे में उसका पार्थिव शरीर उसके घर भेजा गया, पूरे सैनिक सम्मान के साथ उसका दाह संस्कार किया गया, उसके परिवार को गैस एजेंसी पेट्रोल पंप दिया गया, जो एक परंपरा बन गई। इस काम को अगर शुरू किया तो भारतीय जनता पार्टी ने किया है। आज आम सैनिक इस बात को जानता है। हमारी सेकेंड वर्ल्ड वार की जो विडोज थी उनकी पेंशन मात्र साठ सत्तर साल से चार हजार रुपये थी, उसको बढ़ाकर दस हजार रुपये करने का अगर काम किया है तो पुष्कर सिंह धामी की सरकार ने किया है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया है। देश की सीमा पर हमारे जवान शहीद होते हैं। देश की सेना का 17.5% की पूर्ति हमारा छोटा सा राज्य Uttarakhand करता है। देश की रक्षा करने वाला हर पांचवां सैनिक हमारे Uttarakhand से होता है। अभी हाल ही में हमारे छह जवान शहीद हुए हैं Uttarakhand के। और जब कोई जवान शहीद होता है तो कुछ दिन तक तो लोग उसके घर में जाते हैं, जिंदाबाद के नारे लगाते हैं, जब तो सूरज चांद रहेगा इसके नारे लगाते हैं, और बाद में उसको परिवार को लोग भूल जाते हैं। पुष्कर सिंह धामी की सरकार ने, भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने यह सुनिश्चित किया है कि देश की सीमा पर रक्षा करते हुए अगर कोई जवान शहीद होगा, उसके परिवार के एक व्यक्ति को उसकी योग्यता के अनुसार नौकरी देने का काम भारतीय जनता पार्टी की सरकार करेगी।
मैं अब राजनीतिक पहलू से आता हूं। ये तो बिल्कुल वाजिब सी बात है, सम्मान मिलना चाहिए सैनिकों को, और आप कह रहे हैं कि हमारी सरकार दे भी रही है, लेकिन अब आपकी राजनीतिक लड़ाई भी तो एक सैनिक से ही है सामने, कर्नल कोठियाल।
कौन सैनिक? उसका कमांडर कौन है? कर्नल कोठियाल सैनिक हो सकता है, उसका जो कप्तान है वो तो सैनिक विरोधी है।
हम्म हम्म
उसने तो कहा था कि सर्जिकल स्ट्राइक हुई नहीं, उसने तो सैनिकों की विश्वसनीयता पर सवाल उठाया था। तो आप लगा लीजिए वो कहाँ से सैनिक हो गया?
कर्नल कोठियाल सैनिक नहीं है।
नहीं, उस, उस नाते तो सैनिक नहीं हो सकता। जिसने जिसने ऐसे व्यक्ति को अपना नेता चुना हो जिसने हमारे सैनिकों की वीरता पर प्रश्न लगाया हो, जिसने सर्जिकल स्ट्राइक का सबूत मांगा होगा और आपको याद होगा, तो उनकी दाल यहाँ गलने वाली नहीं है।
हम्म तो कोई नुकसान नहीं होगा कर्नल कोठियाल से।
मैं कहता हूँ एक क्या ऐसे कई कर्नल आ जाएं, हमारे यहाँ तो जनरलों की फौज है और गणेश जोशी जैसा राइफलमैन गणेश जोशी जैसे कई सिपाही यहाँ पर हैं, तो कोई फर्क पड़ने वाला। कार्यक्रम
कर्नल कोठियाल ने भी तो जनसेवा की आपकी तरह,
कर्नल कोठियाल ने कोई जनसेवा का मुझे उदाहरण बताइए, क्या किया उन्होंने?
केदारनाथ धाम का जिक्र।
केदारनाथ में उन्होंने नौकरी करते थे, तनख्वाह ली, जो काम मिला वो काम को ठेकेदारों से काम कराया, उसको जनसेवा नहीं बोलते हैं।
हम्म
तो फ्री में उन्होंने कोई काम नहीं किया, उसका बाकायदा उन्होंने पैसा लिया गया। जो आप जिस परिप्रेक्ष्य में आप बात करना चाहें वहाँ का इशारा कर रहा हूँ कि जिस केदारनाथ की आप बात कर रहे हैं, और उसकी परतें उगड़ेंगे तो बहुत चीज़ें निकल जाएंगी, और चुनाव में बात करेंगे उस चीज़ों की।
जी।
तो
सरकार आपकी थी, आप खोलते परते।
देखिए वक्त आएगा तो वो चीज़ भी आएगी, लेकिन क्या ना, मैं हूँ किसी पर व्यक्तिगत आरोप आरोप के, के पक्षधर नहीं है।
नहीं, केदारनाथ में अगर कुछ हुआ तो आपको परतें खोलनी चाहिए थी, सरकार आपकी है।
नहीं नहीं, जब इसकी आवश्यकता महसूस होगी, देखिए जब लड़ाई होती है तो सारा एमनीशन एक साथ नहीं निकल जाते, सारे हथियार एक साथ नहीं निकाले जाते।
तो
कभी पहले एयर बम्बार्डमेंट होता है, फिर टैंक चलते हैं, फिर पैदल सेना जाती है।
हम्म।
तो जब वक्त आएगा तो उस हिसाब से बातचीत की जाएगी।
तो ऐसा महसूस हो रहा है कि फौजी के सामने फौजी आकर कहेगा और आपके पास कुछ टैंक में बारूद है, लग रहा है आपकी बातों से,
नहीं, मैंने मैंने कहा मैंने कहा देखिए जब वक्त आएगा तो उन बातों
और जोशी जी फ्रंट पर आके लड़ाई लड़ेंगे।
नहीं, देखिए मैं तो भारतीय जनता पार्टी का फाइटिंग फोर्स का सिपाही हूँ। मेरी पार्टी जब मुझे जिम्मेदारी देती है, आपने देखा होगा मैं सबसे आगे रहता हूँ।
आप कर्नल को चुनौती दे रहे हैं।
मैं कह तो रहा हूँ कि एक क्या ऐसे कई कर्नल आ जाएं तो भारतीय जनता, मैं कह रहा हूँ आज देखिए मोर्चे पर सिपाही लड़ता है, सिपाही भारतीय जनता पार्टी के साथ है, कमांड जनरल करता है, सारे जनरल हमारे पास है।
हम्म। मैं आगे आता हूं। कृषि कानूनों को लेकर प्रधानमंत्री ने कदम पीछे खींचे, आपको लगता है कि सही फैसला था मौके के हिसाब से?
देखिए नेतृत्व तो प्रश्न चिन्ह लगाना हमारी भारतीय जनता पार्टी की संस्कृति नहीं है। नरेंद्र मोदी जी आज देश के नहीं विश्व के नंबर एक नेता है और उन्होंने फैसला किया है तो कुछ सोच के किया होगा। जो निर्णय लिया है भारतीय जनता पार्टी उस निर्णय के साथ।
Uttarakhand में 19 बहुल क्षेत्र ऐसे हैं जहां किसान प्रभावित क्षेत्र हैं, इसका फायदा मिलेगा अब आपको? क्योंकि जन भावना के तौर पर किसानों के साथ वो एक जो नैरेटिव था वो जुड़ चुका था कि गलत सरकार कर रही है।
नहीं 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 अगर अगर आपने एक, मैं एक टीवी में एक इंटरव्यू देख रहा था और एक किसान नेता के बयान देख रहा था, तो जब से एंकर ने पूछा क्या अब वह भी आप भारतीय जनता पार्टी का विरोध करोगे या वोट मांगोगे, तो उसने कहा कि अगर आवश्यकता पड़ेगी वोट भी मांगेंगे।
जी। हम्म। हम्म।
तो ये तो अभी चुनाव बहुत दूर है,
आपको लगता है इस फैसले का फायदा मिलेगा आपको, जो फैसला कृषि कानूनों को लेकर प्रधानमंत्री ने लिया?
निश्चित ही मिलेगा।
देर कर दी हुजूर आते आते।
नहीं देखिए, उस परिप्रेक्ष्य में आ, क्योंकि मामला केंद्र का है, लगातार किसानों से बातचीत करने की कोशिश की और प्रधानमंत्री जी अपने उद्बोधन ने कहा कि हम उनको समझा नहीं पाए।
हम्म। हम्म।
और
प्रधानमंत्री ने खुलकर बड़ा दिल दिखाकर माफी मांगी।
हाँ तो फिर
क्या क्या बीजेपी नेता भी इस बात को लेकर माफी मांगेंगे कि जो 700 750 किसान शहीद हुए?
नहीं, बिल्कुल देखिए जो किसान शहीद हुए हैं हमारी संवेदनाएं उनके साथ में।
आप लोगों ने तो एक भी ट्वीट नहीं किया, आप लोगों ने तो कहा कि ये नक्सली हैं, पाकिस्तानी है, खालिस्तानी।
नहीं मेरा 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 मेरा, मेरा कोई ट्वीट नहीं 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 मेरा कोई ट्वीट आपने देखा हो?
मतलब कहने का मतलब है कि बीजेपी नेताओं ने एक नैरेटिव सेट किया। जी, लेकिन आप, आप मतलब कि बीजेपी नेताओं ने ये सब बयानबाजी की।
वो आप मुझे
अनिल विज ने खुलकर बोला जो हरियाणा के मंत्री नेता थे, एसडीएम तक ने कहा कि इनका सर फाड़ देना। तो मैं इसलिए कह रहा हूं कि एक नैरेटिव सेट हुआ कि ये बीजेपी की सोच है कि ये खालिस्तानी है।
नहीं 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 देखिए अनिल देखिए अनिल विज देश के प्रधानमंत्री नहीं है। जब देश का प्रधानमंत्री सार्वजनिक रूप से माफी मांग रहा हो तो इससे बड़ी बात कोई नहीं हो सकती।
आप भी तो भावनात्मक हैं, भावुक व्यक्ति हैं, आप, आपके दिल में भी तो टीस हुई होगी कि साढ़े सात सौ किसान इस तरह से सड़कों पर मर गए।
नहीं देखिए देखिए जिसके घर का जाता है,
हम्म,
आज हम और बैठ के बात कर रहे हैं, जिस जिस परिवार का व्यक्ति होगा आप वो किस दौर से गुजर रहा होगा।
बिल्कुल
और मैं तो हम तो प्रधानमंत्री जी से ये मांग करेंगे कि उनको मुआवजा मिलना चाहिए, उनको पेंशन मिलनी चाहिए कि जेकर किसी के घर का कमाने वाला गया है।
फैसला नहीं। मैं आगे बढ़ता हूं। राजनीतिक नजरिए से हरक सिंह रावत का एक बयान आया हाल ही में। उन्होंने कहा कि अगर मैं बीजेपी का रणनीतिकार होता तो मैं कभी भी हरीश रावत का नाम नहीं लेता, इससे कांग्रेस को फायदा होगा। आपको लगता है?
देखिए मैं तो हरीश रावत जी का नाम लेना उचित नहीं समझता। जो व्यक्ति मुख्यमंत्री रहते हुए दो जगह से हार गया हो, जिसने इतिहास कायम किया हो, वो कितना बड़ा नेता होगा उसकी कल्पना आप कर सकते हैं।
हम्म, चुनाव तो खंडूरी जी भी हारे।
नहीं देखिए दो जगह से हारना,
हम्म,
उन्होंने तो रणनीति बनाई थी कि शायद मैं एक जगह से हारूंगा दूसरी जगह से जीत जाऊंगा।
हम्म,
खंडूरी जी एक ही जगह से लड़े थे।
उस वक्त खंडूरी जी भी आपका चेहरा थे। खंडूरी है जरूरी का नारा दिया था आपने।
और हाँ, मैं मैं कहता रहा हूँ, और खंडूरी जी एक मजे में पॉलिटिशियन भी नहीं थे, वो चक्रव्यूह में फंस गए,
किसके?
कुछ अपनों के कुछ पराये के, क्योंकि क्योंकि वो ठाकुर बाहुल्य सीट थी, निर्णय गलत था, फंस गए।
अपने कौन? हम्म,
लेकिन हाँ हाँ मैं नहीं नहीं हाँ तो बिल्कुल खंडूरी खंडू नहीं खंडूरी जी आज भी हमारा चेहरा है।
खंडूरी राज्य का चेहरा रहे, खंडूरी है जरूरी का नारा दिया आपने, वो अपनों के चक्रव्यूह में फंस गए। जी, वो अपनों के चक्रव्यूह में फंस गए।
हाँ नहीं नहीं मैं मैं क्या कह रहा हूँ, खंडूरी जी आज भी हमारा चेहरा है।
हम्म,
आज भी अगर आप जाएं Uttarakhand के अंदर, जो फॉलोइंग सैनिकों के अंदर, जो आम जनमानस के अंदर खंडूरी जी, क्योंकि उन्हें राजनीति में एक
मैं आपकी बात से सहमत हूं, लेकिन आप कह रहे हैं वो ठाकुर बहुल क्षेत्र था इसलिए वो हार गए। मैं इतना जानना चाह रहा हूं, जब वो पूरे राज्य के चेहरा थे, सिर्फ वो राज्य के नहीं, वो देश के नेतृत्व में भी एक बड़ा चेहरा रहे खंडूरी जी, तो ऐसी स्थिति में अपनों ने फंसा दिया उनको।
नहीं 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 देखिए दे, देखिए परिस्थितियां होती, वाजपेयी जी तो चुनाव हार गए थे, वाजपेयी जी तो देश के बहुत बड़े नेता थे, उनको माधवराव सिंधिया ने चुनाव हरा दिया था।
हम्म, तो ये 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 क्राइटेरिया तो हरीश रावत पे भी हटता है कि वो भी बड़े नेता थे, चुनाव हार गए।
नहीं हाँ नहीं नहीं वो दो जगह से चुनाव नहीं नहीं वो दो जगह से चुनाव हारे हैं, मेरी बात पकड़िएगा आप।
आपने कहा कि मतलब जी, हम्म, हम्म,
अगर एक जगह से चुनाव लड़के हारते तो कोई बड़ी बात नहीं थी।
हम्म,
उन्होंने कहा यहां से नहीं तो मैं यहां से जीत जाऊंगा, लेकिन दोनों जगह से जनता ने उनको नकार दिया, क्योंकि जनता देख चुकी थी कि मुख्यमंत्री रहते हुए उन्होंने क्या किया।
खंडूरी जी को फिर अपनों ने कैसे फंसा दिया? वो किनके चक्रव्यूह में फंस गए?
अब देखिए, अब खंडूरी जी आज राजनीति से बाहर हैं, लेकिन आज भी हमारे नेता हैं। आपने देखा होगा कि हम सब लोग उनका आशीर्वाद देने नहीं, मैंने कहा ना आज हमारे नेता हैं और अभी भी उनका आशीर्वाद देने वहाँ पर जाते हैं।
आपको पता है लेकिन आप बता नहीं रहे। हम्म,
और मैं तो हमेशा जब भी मेरा चुनाव कार्यालय का उद्घाटन होता है मैं खंडूरी जी को बुलाता हूँ और इस बार भी बुलाऊंगा, क्योंकि मैंने राजनीति के अंदर
हम्म,
ऐसा ईमानदार व्यक्ति नहीं देखा है खंडूड़ी जैसा व्यक्ति। उसको समझती है।
इससे किसका भला होता है? जो बीजेपी है फिर यही कहा जाता है कि जो बीजेपी है वही कांग्रेस है, जो कांग्रेस है वो। तो फिर ये कौन सी प्रवृत्ति है कि Uttarakhand में कुछ चेहरे ऐसे हैं जो उस सरकार में भी है सरकार में, आपकी कैबिनेट में आधे से ज्यादा चेहरे वो कांग्रेसी हैं। क्या मैं गलत हूं?
ये देखिए, राष्ट्रीय नेतृत्व ने जो निर्णय किया उस समय की परिस्थिति के अनुसार हमारे नेताओं ने निर्णय किया और भारतीय जनता पार्टी की एक अमित शाह और हमारे नेतृत्व की एक बात है कि वो जो कमिटमेंट करते हैं उसको पूरा करते हैं। जब ये लोग भारतीय जनता पार्टी में आ रहे थे उनको कहा कि हम आपका पूरा सम्मान करेंगे, जो कमिटमेंट किया भारतीय जनता पार्टी, भारतीय जनता पार्टी के पक्ष से कोई कमी नहीं है।
लेकिन क्या आप लोगों को कभी दिल नहीं टूटा? गणेश जोशी जैसे इतने लगातार चुनाव जीतने वाले चेहरे, उनको मंत्री नहीं बनाया गया, क्या आपका दिल कचोड़ा नहीं कि क्यों मेरे को मंत्री नहीं बनाया गया?
देखिए, भाग्य से ज़्यादा और समय से पहले कुछ नहीं मिलता। मेरे भाग्य में अब बनना लिखा था तो मुझे अब मिला।
वो फैसला जायज था आपको लगता है?
मैं कह रहा हूँ देखिए, नेतृत्व पर प्रश्न लगाना हमारी परंपरा नहीं है।
मैं आगे बढ़ता हूं। आप उत्तरकाशी जिले के प्रभारी मंत्री भी हैं। अभी हाल ही में आप उत्तरकाशी गए तो जहां पर आपका विरोध हुआ और वहां बीजेपी के नेताओं ने आपका विरोध किया, क्यों?
अब देखिए, अब मंच में बैठने के लिए छोटी मोटी घटनाएं हो जाती हैं।
हम्म।
अब क्योंकि मुख्यमंत्री जी के पास टाइम नहीं था, आपने हेलीपैड इतना दूर बना दिया कि सवा घंटा आने जाने में लग गया, स्थानीय लोगों को बोलने को नहीं मिला।
हम्म। हम्म।
प्रभारी मंत्री होने के नाते मुख्यमंत्री ने मुझसे कहा कि यार तुम संभालो, कोई बोल नहीं पाया।
हम्म।
तो निश्चित है कि भाई देखिए, कोई आदमी मेहनत करता है, सोचता है कि मुझे मुख्यमंत्री जी के सामने बोलने का मौका मिलेगा, मेरी छाती चौड़ी होगी, नहीं होगा तो स्वाभाविक है, छोटी मोटी बातें, इन चीज़ों को गौर नहीं, बस कोई फर्क नहीं पड़ता।
हम्म। ठीक, मैं आगे बढ़ता हूं, मैं मसूरी पर आता हूं।
हम्म।
जिस क्षेत्र की जनता ने आपको एक सेवक बनाया और उस क्षेत्र की जनता के लिए कोई दो राय नहीं कि आपने काम किया। आपने राजपुर विधानसभा से लेकर तब भी आपने मसूरी की जनता के लिए काम किया जब आप राजपुर से विधायक थे, और आज भी मसूरी की जनता के लिए काम कर रहे हैं। लेकिन आपने ऐसा क्या किया कि जनता एक बार फिर से आपको मौका दे, चौथी बार?
मैंने ऐसा क्या नहीं किया कि जनता मुझे क्यों नहीं चुने, मुझे ये बताइए आप।
क्या किया मसूरी की जनता के लिए आपने?
मैं आपसे सवाल, मैं तो मैं, मैं देखिए, मैंने 24 घंटे तीन सौ पैंसठ दिन मसूरी की जनता को दिए हैं, मसूरी के लोगों को दिए हैं।
मैं आपसे पूछ रहा हूं, क्या किया आपने? हम्म।
कोई व्यक्ति ये नहीं कह सकता पंद्रह साल से विधायक हूं, मंत्री हूं, गणेश जोशी ने अपने लिए, अपने परिवार के लिए, अपने बच्चों के लिए कुछ किया होगा।
मैं इतना जानना चाह रहा हूं कि जो समस्याएं थी मसूरी की, चाहे वो पार्किंग की समस्या हो, चाहे वो जल की समस्या हो।
हाँ।
अब उदाहरण के तौर पर सतपाल महाराज जी ने कहा था कि हम रोपवे बनाएंगे, वो रोपवे की आज तक तार नहीं दिखाई दी।
नहीं नहीं, देखिए, पर्यावरण का उसकी सारी प्रक्रियाएं पूरी हो चुकी हैं।
हम्म।
मेन मसला होम से था, मैं आभार व्यक्त करना चाहता हूँ गृह मंत्री जी का, क्योंकि आईटीबीपी के ऊपर से जाना था, हमने होम से उसको पास करा दिया है।
हम्म।
लेकिन एनजीटी और पर्यावरण में देखिए सारी चीज़ें अपने हाथ में नहीं होती, मामला वहाँ पर अटका हुआ है, जिस दिन वो होगा रोपवे भी शुरू हो जाएगा।
नहीं, डबल इंजन की सरकार में क्या अटकेगा?
नहीं नहीं देखिए, कई जो सिस्टम है, कई वहाँ आपने देखा होगा हमारे कई एक्टिविस्ट हैं, एक छोड़ा छोड़ देते हैं, कहानी वहाँ अटक जाती है।
हम्म। हम्म।
लेकिन मुझे पूरा भरोसा है कि रोपवे बनेगा और 12 मिनट में हम यहाँ से मसूरी पहुँच जाएंगे।
रोपवे बनेगा, कब तक बन जाएगा?
जिस दिन ही मैंने कल ही अपने सेक्रेटरी से बात की है।
नहीं, ये कमिटमेंट तो हमने मेट्रो को लेकर भी सुनी थी, कि स्मार्ट सिटी को लेकर भी सुनी थी, जो गांव गोद लिए गए उनकी भी सुनी थी।
अब देखिए मेट्रो की बात तो नहीं है, नहीं नहीं नहीं, मैं देखिए मैं ना मेट्रो की बात जानता हूँ ना मैं उसकी बात जानता हूँ, क्योंकि इसमें लगातार मैं अपने अधिकारियों से टच में हूँ, मैं हूँ, मेरी जिम्मेदारी है।
हम्म। जिम्मेदारी आपकी है।
और मैंने क्योंकि परसों ही मैंने, मुझे नहीं मालूम तो आप मेरा इंटरव्यू लेने वाले हैं, लेकिन परसों ही मेरे मैं अपने मुझसे मैंने बात की अपने जावलकर से, मैंने भाई इसमें डिले क्यों हो रही है जब हमने वो कर दिया है और हमको मकान भी हम देने जा रहे हैं, उनको कर दिया तो आप वो भी शुरू कर, तो उसने कहा साहब पर्यावरण का एनओसी मिलेगा, मुझे पूरा भरोसा है कि हम जल्दी कोशिश करेंगे मिलेगा और उसको हम शुरू करेंगे।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। मैं आगे बढ़ता हूं। एक और महत्वपूर्ण विषय जो Uttarakhand के सियासी गलियारों में खूब गूंज रहा है, कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष और कांग्रेस के नेता कह रहे हैं कि एक और मधु कोड़ा कांड होने वाला है, 600 करोड़ रुपए का खनन घोटाला हुआ।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी की चाहे दिल्ली की सरकार हो चाहे प्रदेश की सरकार हो, पूरी ईमानदारी से काम कर रही है। यहाँ कोई ऐसा नेता नहीं है कि जिस प्रकार के काम करे। मुझे याद है कि जब हरीश रावत जी मुख्यमंत्री थे तो एक को इसका ब्रांड नाम भूल रहा मैं उसका, वो ब्रांड चर्चों में रहता था, लेकिन आज पूरी ईमानदारी से हमारी सरकार काम कर रही है। देखिए आज कांग्रेस के पास जो है, देखिए कांग्रेस को सत्ता की मलाई खाने की आदत है, सत्ता से बाहर रखे वो कुछ नहीं कर सकते, इसीलिए इस प्रकार की बयानबाजी हमारे कांग्रेस के मित्र कर रहे हैं।
हम्म। फिर कांग्रेस कौन से मधु कोड़ा की बात कर रही है कि Uttarakhand में भी मधु कोड़ा, वो कौन मधु कोड़ा है?
सरकार वो तो कांग्रेस वो तो कांग्रेस ही बताएंगे, उनसे पूछ लीजिएगा। लेकिन हमारी सरकार पूरी ईमानदारी से काम कर रही है।
आप कह रहे हैं ईमानदारी से काम कर रहे हैं, तो मैं, आपने खंडूरी जी का ही जिक्र किया, इसमें कोई दो राय नहीं, एक विजनरी नेता थे और एक विजन के साथ काम कर रहे थे और एक डिसिप्लिन उनकी पहचान थी।
हम्म।
और 2012 का वो दौर, आपने ईमानदारी का जिक्र किया, लोकायुक्त कहाँ है? क्यों नहीं है Uttarakhand में लोकायुक्त?
देखिए, जिस लोकायुक्त को हमने बनाया था, हमने विधानसभा से पास किया था, कांग्रेस को निरस्त कर दिया था। लेकिन आज जिस प्रकार की सरकार हम चला रहे हैं, अगर आवश्यकता होगी तो लोकायुक्त पे ले आएंगे, लेकिन
तो लोकायुक्त नहीं लेकर आएंगे आप, क्योंकि सरकार आप चला रहे हैं, तो मतलब जीरो टॉलरेंस की बात कर रहे हैं, लोकायुक्त की जरूरत नहीं है आपको।
नहीं नहीं, मैंने कहा आवश्यकता होगी तो लोकायुक्त लेकर आएंगे।
खंडूरी जी का सपना कौन पूरा करेगा? खंडूरी जी का विजन था लोकायुक्त। आप लोकायुक्त को लेकर प्रवर समिति को आप सौंप देते हैं, तो फिर उनका विजन कौन पूरा करेगा? कैसे जनता यकीन करे कि आप भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई लड़ रहे हैं?
आप किसी मंत्री पर कोई आरोप बता दीजिएगा, केंद्र के किसी मंत्री बता दीजिएगा, प्रदेश प्रदेश के किसी मंत्री पर कोई आरोप बता दीजिएगा कि कोई भ्रष्टाचार को आरोप लगाओ।
तो इसका मतलब लोकायुक्त की जरूरत नहीं,
कांग्रेस की सरकार में तो आपने देखा होगा हर एक दो महीने के अंदर कांग्रेस का कोई ना कोई मंत्री जेल के अंदर होता था।
लोकायुक्त की जरूरत नहीं मतलब।
नहीं, आज सरकार की देखिए आवश्यकता होगी तो लोकायुक्त को हम लगाएंगे, भू कानून भी हम बनाएंगे, उसका हम अध्ययन कर रहे हैं।
हम्म। अब मेरा एक और सवाल आपसे, तीन तीन मुख्यमंत्री के चेहरे दिए, ये आपकी उपलब्धि है?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी की ये विशेषता है किस व्यक्ति का कब कहां पर उपयोग करना है। चाहे सेंटर में आप देख लीजिएगा, कई हमारे केंद्रीय मंत्री को हटा दिया।
जनता पूछती है आपसे कि तीन तीन मुख्यमंत्री क्यों लाए आप?
मैंने कहा ना, किस कार्यकर्ता को किस समय उसकी उपयोगिता कहां पर है, उसके अनुसार पार्टी निर्णय लेती है। पहले
बेहतर बेहतर मुख्यमंत्री कौन दिखाई दिया आपको तीनों में से? त्रिवेंद्र सिंह रावत जी, तीरथ जी, तो फिर हटाया क्यों आपने?
तीनों बेहतर थे, तीनों बेहतर थे। मैंने क्या कहा? मैंने कहा पार्टी इस व्यक्ति का कब कहां पर उपयोग करना है, किस कार्यकर्ता कहां उपयोग करना है, उसके अनुसार निर्णय लेती है।
आज तक त्रिवेंद्र जी को पता नहीं चला कि उनको क्यों हटाया, तीरथ जी को मालूम ही नहीं चला उनकी कुर्सी क्यों चली गई, पता ही नहीं चला।
नहीं, जब बने थे तभी तो मालूम चलता कि बने। ये तो पार्टी का निर्णय है ना। पार्टी देखिए किस कार्यकर्ता को कब कहां फिट करना है, ये नेतृत्व देखता है। गणेश जोशी को तो पहले बन जाना चाहिए था, क्यों नहीं बनाया? लगा पार्टी को कि अब बनाना चाहिए, बना दिया।
अच्छा, धामी या फिर खंडूरी जी, कौन सबसे बेहतर मुख्यमंत्री दिखाई दिया आपको?
देखिए, धामी जी तो आए हुए भी चार महीने अभी काम करने का मौका नहीं मिला है, लेकिन उन्हीं के पच्चीस नंबर चल रहे हैं। और खंडूरी जी को तो अपना आदर्श मानता हूं।
मैं छोटे छोटे सवालों के उत्तर आपसे लूंगा, दो छोटे छोटे सवाल हैं। धामी ही सीएम होंगे? धामी ही सीएम होंगे?
धामी तो सीएम है,
धामी ही सीएम होंगे?
ये तो हमारा नेतृत्व कह चुका है, राष्ट्रीय नेतृत्व कह चुका है।
नहीं, आप भी बोल दीजिए ना, धामी ही सीएम होंगे ना, कोई इफ और कोई बट नहीं ना?
हाँ बिल्कुल सीएम होंगे, कोई बट नहीं है,
इस बार धामी ही चेहरा होंगे।
बिल्कुल होंगे।
पहले खंडूरी है जरूरी, अब धामी है जरूरी, तय है।
वो है ना, एक नारा सुना होगा आपने, Uttarakhand ने भर दी हामी पुष्कर धामी, पुष्कर धामी, भर दी हामी और पुष्कर धामी, पुष्कर धामी।
Uttarakhand ने भर दी हामी, तो मतलब धामी ही चेहरा होंगे, कोई और इफ और कोई बात नहीं। अच्छा, आम आदमी पार्टी किसकी बी टीम है, आपकी या फिर कांग्रेस की?
अगर मैं उसे कहूँ तो कांग्रेस की बी टीम है, नुकसान और नुकसान भी कांग्रेस का ही करेगी।
कांग्रेस की, तो फिर वो तो आपकी भी टीम हुई। नुकसान अगर कांग्रेस को पहुंचाएगी तो आपकी भी टीम हुई ना।
नहीं नहीं, देखिए, मैंने कहा ना कि उसकी दाल यहाँ इसलिए निकलने वाली है, ये वीरों की भूमि है, राष्ट्रभक्तों की भूमि है।
हम्म,
और आप आप किसी से बात कर लीजिएगा, आम जनमानस से बात कर लीजिएगा, मैं तो जमीनी राजनीति करता हूँ। जैसे उन्होंने एक, हाँ
आप तो कर्नल कोठियाल को राष्ट्रभक्त नहीं मानते, वो भी कहते हैं मैं राष्ट्रभक्त हूँ।
नहीं, मैंने कब कहा, मैंने राष्ट्रपति सवाल नहीं किया, मैंने कहा जिस व्यक्ति ने राष्ट्रद्रोही कहूंगा मैं तो केजरीवाल जी को, जिसने सैनिकों की शहादत पर सवाल उठाया हो, सैनिकों की, जिसने उसको नेता मान लिया, उसके नेता कौन है?
हम्म,
केजरीवाल है ना, हमारा नेता नरेंद्र मोदी है।
हम्म। आपने वक्त निकाला News World India से, और मेरी छोटी जाते जाते गुजारिश है, मसूरी की आवाम आपको इस वक्त सुन रही है। आ, मसूरी की आवाम ने आपको चुना एक जनसेवक के रूप में। आपने बहुत अच्छी बात कही शुरू में कि मैं राजा नहीं हूं, मैं सेवक हूं। मसूरी की जनता को कोई संदेश देना चाहेंगे?
मैं मसूरी की महान जनता से निवेदन करना चाहता हूँ, बहुत काम किए हैं। एक सौ बीस रुपये में टेलीकोट की एक पैंट कमीज आती थी। हमने मसूरी पिकनिक जाना था तो दो पैंट कमीज होती थी, तो मैं धोबी के पास गया, पैंट कमीज प्रेस करा के ला रहा था, साइकिल का कैरियर लूज था, वो पैंट कमीज वहाँ से निकली, उसका फ्लाईव्हील होता है ना जिसमें होते हैं, उसमें फंस गई, पैंट कमीज बिल्कुल क्रस्ट हो गई, मेरा पहनने के लिए कपड़े नहीं थे। फिर मैंने जो बदन में कपड़े पहने थे उनको उतारा, उनको धोया, फिर उनको सुखाया कैसे, धोबी बंद हो चुका था। फिर घर में प्रेस ढूंढी, जो घर में प्रेस पड़ी थी, तो उसके नीचे जंग लगा हुआ था, रेक मार से उसका जंग साफ किया। फिर जो चूल्हे के जो कोयले होते हैं उससे प्रेस को गर्म किया, वो कपड़े सुखाए, उनको पहन के मसूरी गया था। आज मसूरी की जनता ने मुझे वहां का विधायक बना दिया। मैंने वो दिन देखे।
मंत्री जी आप भावुक मत होइए। बहुत बहुत शुक्रिया News World India के लिए आपने वक्त निकाला, बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।
तो ये थे हमारे साथ गणेश जोशी, जो कि कैबिनेट मंत्री हैं। लेकिन सवाल यही कि क्या इस बार Uttarakhand के देवभूमि के दंगल में गणेश जोशी भी रचेंगे इतिहास?
पिक्चर अभी बाकी है, अगली बार होगी एक और नई शख्सियत से मुलाकात। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय Uttarakhand. अब आपकी राजनीतिक लड़ाई भी तो एक सैनिक से ही है, कर्नल कोठियाल। आपको लगता है इस फैसले का फायदा मिलेगा आपको, जो फैसला कृषि कानूनों को लेकर प्रधानमंत्री?
निश्चित ही मिलेगा।
देर कर दी हुजूर आते आते।
मामला केंद्र का है और प्रधानमंत्री जी अपने उद्बोधन में कहा कि हम उनको समझा नहीं पाए।
कांग्रेस के नेता कह रहे हैं कि एक और मधु कोड़ा कांड होने वाला है, 600 करोड़ रुपए का खनन घोटाला हुआ।
कोई ऐसा नेता नहीं है कि जिस प्रकार के काम करे।
2012 का वो दौर, आपने ईमानदारी का जिक्र किया, लोकायुक्त कहाँ है?
अगर आवश्यकता होगी तो आयुक्त पे ले आएंगे।
जीरो टॉलरेंस की बात करें, लोकायुक्त की जरूरत नहीं आपको। आम आदमी पार्टी किसकी बी टीम है, आपकी या फिर कांग्रेस की? हरक सिंह रावत का एक बयान आया हाल ही में, उन्होंने कहा कि अगर मैं बीजेपी का रणनीतिकार होता तो मैं कभी भी हरीश रावत का नाम नहीं लेता, इससे कांग्रेस को फायदा होगा। आपको लगता है?
देखिए, मैं तो हरीश रावत जी का नाम लेना उचित नहीं समझता।
कांग्रेस के नेता कह रहे हैं कि एक और मधु कोड़ा कांड होने वाला है, 600 करोड़ रुपए का खनन घोटाला हुआ। अच्छा, धामी या फिर खंडूरी जी, कौन सबसे बेहतर मुख्यमंत्री है? इस बार धामी ही चेहरा होंगे।
बिल्कुल होंगे।
पहले खंडूरी है जरूरी, अब धामी है जरूरी।
Uttarakhand ने भर दी हामी, पुष्कर धामी, पुष्कर धामी।